हलो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका खाना सिखो में आज हम बनाएंगे सक्करकंदी से चीप्स ये चीप्स खाने में बहुत ही टेश्टी है और बनाना तो और भी आसान है तो चलिए सक्करकंदी से चीप्स बनाना शरू करते हैं तो सबसे पेले मैंने यहाँ पर दो सकरकंदी लिया है इसे मैंने धो करके अच्छे से साप कर लिया है अब हम इसके छिलके निकाल लेंगे तो यह देखे मैंने छिलके अच्छे से निकाल लिया है इसी तरह से हम छिलके निकाल लेंगे और यह मैंने चीप्स कटर लिया है इससे हम चीप्स कट कर लेंगे यह देखे इस तरह से इसी तरह से हम सारी चिप्स बना लेंगे तो यह मैंने सारी चिप्स बना ली है अब हम इस चिप्स को तलेंगे तो तलने के लिए मैंने गेस पर तेल को गरम रख दिया है और तेल गरम हो गया है तो चिप्स को हम तेल में डाल देंगे और गेस को स्लो कर देंगे इसे अलटते पलटते अच्छे से पका लेंगे तो ये हमारी चिप्स अच्छे से पक गई है तो इसे निकाल लेंगे और इसी तरह से सारी चिप्स को तल लेंगे तो ये हमारी सारी चीप्स बन करके तयार है चीप्स बहुत अच्छी बनी है आप इसे जरूर ट्राइ करना अब हम इसमें मसाला डालेंगे थोड़ा सा नमक लाल मीर्च पावडर और थोड़ा सा काला नमक और अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो यह देखिए हमारी चीप्स बहुत ही कुरी और बहुत ही अच्छी बनी है आप इसे जरूर ट्राइ करना अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना शेर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत बुलिएगा थेंक यू